Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, मैं आप सभी के लिए खुशखबरी लेकर आया हूं, क्योंकि आप सभी को बहुत दिन से इंडियन आर्मी की बहाली की कोई खुशखबरी मिलने नहीं नहीं मिल रही थी और आप देख रहे थे बहुत दिनों से बस डी फार्मा डी फार्मा और बी फार्मा वालों की नोटिफिकेशन आ रही थी। बाकी आपके लिए जो नॉर्मल अपन लोग बहाली में जाते हैं उस बहाली के नोटिफिकेशन नहीं आ रहे थे। आपने देखा होगा, और एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूँ, ये देखिए सभी सभी ए आर ओ में बस D pharma B pharma qualification दिया हुआ है, बाकी अदरवाइज़ कुछ नहीं, सिर्फ यही लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक ये बात थी कि आपके लिए भर्ती नहीं आ रही थी, बट अब भर्ती आना चालू हो गई है। जी हाँ दोस्तों, भर्ती आना चालू हो गई है। अभी जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है वो आपको मैं दिखा दूँ कि ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है Alwar वालों के नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो आप देख रहे हो स्क्रीन पर, मैं इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ और इसमें Alwar वालों का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। ठीक है साथियों, तो मैं इसकी ए टू जेड पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ कि कब से आपका एप्लीकेशन डेट चालू होना है और आपकी बहाली कब होना है करके। साथियों, सबसे पहले आपको कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इंडियन आर्मी की जो भी अपडेट आपके आपसे मिस ना हो, आपको पूरी जानकारी इसमें ए टू जेड मिलती रहे। ठीक है साथियों, तो चलिए मैं इसके अब नोटिफिकेशन की ओर आपको ले चलता हूँ कि इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है और क्या क्या इसमें आपको लेके जाना है। ठीक है साथियों, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, मैं इसके नोटिफिकेशन की ओर आ गया हूँ। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा Indian army rally notification Alwar rally, army recruiting office Alwar Rajasthan. ठीक है साथियों, Rajasthan Alwar के लिए है। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें Alwar Rajasthan आपकी जो डे आप, आपका जो होना है रैली होना है 20 अप्रैल से 15 मई के बीच में आपका जो रैली होने वाला है इसके बीच में। और जो आपका साथियों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होना है वो 20 फरवरी से 6 अप्रैल तक होने वाला है। ठीक है साथियों, एक बार और मैं आपको याद दिला दूं कि आपका जो बहाली होने वाला है, आपकी जो रनिंग आने की ग्राउंड होने वाला है 20 अप्रैल से 15 मई के बीच में आपका ग्राउंड हो जाएगा। और जो आपका रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन डेट है वो 6 अप्रैल से बाईस बीस फरवरी से 6 अप्रैल तक आपका रजिस्ट्रेशन होगा। ठीक है साथियों, अब मैं आपको इसमें दिखा दूं कि सबसे पहले इसमें कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आने वाले हैं। तो इसमें डिस्ट्रिक्ट आने वाले हैं भरतपुर, धौलपुर और करौली, सवाई माधोपुर, धाउस दौसा, Alwar Alwar, ये इतने डिस्ट्रिक्ट आने वाले, मतलब 1 2 3 4 5 6 7 डिस्ट्रिक्ट को लिया गया है। ठीक है साथियों, अब मैं इसमें आपको बता दिया था कि इसमें इसमें आपका जो रैली डेट होने वाला है वो बीस अप्रैल से पंद्रह मई के बीच में होने वाला है और आपका रजिस्ट्रेशन होने वाला है बीस फरवरी से छः अप्रैल तक होने वाला है। ठीक है साथियों, और एक और नोटिफिकेशन इसमें दिया गया है, जैसा कि आप ये येलो येलो बॉक्स के अंदर देख रहे हो, इसमें आपको डायरेक्ट सूचित किया गया है कि यदि आपका कोई कारणवश आवेदन नहीं हो पा रहा, मतलब रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा हो पा रहा है, तो आपको ग्राउंड में नहीं दिया जाने जाएगा। जिसका फॉर्म अप्लाई हुआ है उसी को बस ग्राउंड में अंदर जाने दिया जाएगा। ठीक है साथियों, अब मैं इसमें आपको पोस्ट की बात कर लेता हूँ और एज की और चेस्ट की बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको देखने को मिलने वाली इसमें जनरल ड्यूटी की पोस्ट। इसमें दोस्तों आपका जो एज रहने वाला है साढ़े सत्रह से इक्कीस इक्कीस ईयर तक रहने वाला है। और जो आपका एज काउंट किया जाएगा एक अक्टूबर दो हज़ार से एक अप्रैल दो हज़ार चार के बीच में काउंट किया जाएगा। और जो आपका हाइट होने वाला है एक सत्तर सेंटीमीटर हाइट होने वाला है। ठीक है साथियों, और सतहत्तर आपका चेस्ट होगा, प्लस फाइव आपका इंप्रेशन होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, अब मैं बात करता हूँ सोल्जर टेक्निकल की। सोल्जर टेक्निकल में आपको साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक एज होनी चाहिए और जो आपका एज काउंट किया जाएगा उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार चार के बीच में काउंट किया जाएगा। और आपका जो जो हाइट होगा एक सत्तर सेंटीमीटर होने वाला है और चेस्ट आपका सतहत्तर प्लस फाइव इंप्रेशन होना चाहिए। अब मैं बात करूँ सोल्जर ट्रेडमैन की। सोल्जर ट्रेडमैन में आपका सिंपल टेंथ पास होना चाहिए, साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक आपकी एज होनी चाहिए और जो आपका एज काउंट किया जाएगा एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार चार के बीच में काउंट किया जाएगा। और आपकी जो हाइट होने वाली है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर और आपका चेस्ट जो है इसमें छिहत्तर लिया गया है और प्लस फाइव इंप्रेशन होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, इसमें कम लिया गया है चेस्ट। और अब जो लास्ट आपको देखने को मिलने वाली इसमें पोस्ट वो है सोल्जर ट्रेडमैन की एट पास के लिए। इसमें हाउस कीपर और मिस कीपर के लिए रहती है। तो इसमें आपको साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक इसकी भी एज रहने वाली है और आपका जो एज काउंट किया जाएगा उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार चार के बीच में एक एक सत्तर हाइट होगी और जब का चेस्ट होगा छिहत्तर प्लस फाइव इंप्रेशन होने वाला है। तो ये हो गई दोस्तों पोस्ट की बात। अब मैं इसमें बात कर लेता हूँ आपका छूट की बात। यदि दोस्तों आप आपके पिता या आपके ब्रदर यदि आर्मी में है या फिर एक्स सर्विस मैन हो आप सभी, तो आपको हाइट और चेस्ट में छूट दी जाएगी और वेट में भी आपको छूट मिलने वाली है। और मैं आप ग्राउंड की बात कर लेता हूँ साथियों। यदि आप आपका जो ग्राउंड होने वाला है आपको पता वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होने वाला है। यदि आप दोस्तों आप one point six kilometre five minute तीस सेकंड में पार कर लेते हो आपको फर्स्ट ग्रुप में रखा जाएगा और आपको साठ मार्क्स दिए जाएंगे। यदि आप फाइव पॉइंट पैंतालीस सेकंड में आप ग्राउंड क्वालिफाई करते हो तो आपको सेकंड ग्रुप में रखा जाएगा और आपको अड़तालीस मार्क्स दिए जाएंगे। तो आशा करता हूँ कि आप फर्स्ट ग्रुप में आएँ और आपको साठ मार्क्स दिए जाए। और आप पुलअप पुलअप की बात कर लेते हो दोस्तों, इसमें दस पुलअप दिया गया है। दस पुलअप के आपको हाईएस्ट चालीस मार्क्स दिए गए। आप जितनी ज़्यादा पुलअप मारोगे आपको उसका उतना ज़्यादा अंक दिया जाएगा। तो आशा करता हूँ आप दस पुलअप मारो जिसमें आपको पूरे चालीस मार्क्स दिए जाएँ। ठीक है साथियों, तो ये पूरी जानकारी मैंने आपको अपनी वीडियो पर दे दिया हूँ, जो जो जानकारी आपको देखने को मिलने वाली है। तो ये डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने वीडियो बना दिया हूँ, आपको क्या क्या लगने वाला है करके। तो एक बार आप इसके नोटिफिकेशन में देख लेना। यदि आपको ये नोटिफिकेशन चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ से मैं इसको इसको नोटिफिकेशन आपको दे दूँगा। ठीक है साथियों, तो ये आप और वेट वेट का मैं बता दूं तो आपकी हाइट के हिसाब से आपका वेट लिया गया है। ठीक है साथियों, आपका जितनी हाइट होगी उसके हिसाब से आपका वेट लिया गया है। तो ये पूरी जानकारी मैं आपको दे दिया हूँ। तो यदि आप इस इस नोटिफिकेशन को चाहना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ से मैं इसका नोटिफिकेशन डाल दूंगा और इसका टेलीग्राम में टेलीग्राम में इसका नोटिफिकेशन डाल दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। और आप जाते जाते एक और आपको इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूँ कि सबसे पहले भर्ती में दोस्तों दो क्या क्या चीज़ लेना जरूरी है। सबसे पहले आप दोस्तों आपका नेगेटिव जो आपका जो कोरोना वायरस का जो वो बनता है, आपका नेगेटिव सर्टिफिकेट बनता है कि आप उसमें वो नहीं हो करके तो उस वो सर्टिफिकेट लेके जाना है, बनवा लीजिएगा आप। और नंबर दूसरा आपका सैनिटाइजर होना बहुत ज़रूरी है, ले जाना ज़रूरी है। और नंबर तीसरा आपका मास्क ले जाना बहुत ज़रूरी है, इन चीज़ों को ले जाना बहुत ज़रूरी है। और एक और बात, एक और बात मैं आपको बता दूं, यदि आपका नंबर फर्स्ट एनसीसी है, नंबर सेकंड यदि आप स्पोर्ट कोटा से हो, और नंबर तीसरा यदि आपके पिता या फिर ब्रदर आर्मी में है, तो दोस्तों इन तीनों में यदि आप हो, यदि ये तीनों आपके आपके पास है तो आप इसको ज़रूर लेकर जाइएगा, क्योंकि आपको इसमें छूट मिलने वाली है, बहुत ही ज़्यादा छूट मिलती है दोस्तों आपको इसमें। तो प्लीज़ आपके पास होगा तो आप भूलिएगा नहीं, ठीक है साथियों। ये पूरी जानकारी मैं आपको दे दिया हूँ। यदि जैसे ही कोई ए आर ओ की नोटिफिकेशन जारी होता है तो मैं जल्दी आपको इसको वीडियो बना कर दे दूँगा। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों यदि जल्दी मैं इसमें आपको पेपर लेकर आऊँगा कि आपका GD, soldier general duty, tradesman, इनके पेपर ओरिजिनल पेपर के वीडियो बनाने वाला हूं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और नीचे हमारे व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उसमें ज्वाइन हो जाइए, उसमें मैं पेपर डालता रहता हूँ और क्वेश्चन डालता रहता हूँ, तो उसमें ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है साथियों। चैनल सब्सक्राइब करते ही जाना। Jai Hind.